हमारी आखे तीन आयामों वाली और हिलने वाली प्रतिमाएं तैयार करती हैं सामान्य तहा ये प्रतिमाएं दिन की रोशनी में रंग बिरंगी होती हैं इसका मुख्य कारण है कि ये सारी विशेशताएं प्रकाश पर निर्भर होती है किसी भी वस्तू से जब प्रकाश परावर्तित होता है और वह वस्तू अगर हमारी नजरों के दाएरे में आती है तब वो हमें दिखती है प्रकाश सबसे पहले जिस भाग को स्पर्श करती है वो है हमारी आँखों का अगर भाग स्वच्छ मंडल ठीक इसके पीछे हमारी आँखों का अगर जरोखा होता है जिसे नेत्रपटल अर्थात कॉर्निया कहते हैं ये साफ परत हमें प्रकाश को केंद्रित करने में सहायता करती है अधिक तर अपातित प्रकाश आँखों के भीतर और नेत्रपटल के बाहिस सता पर अपरावर्तित होता है एक और बाद हम सब políticas में एक तरल पदार्त है जो आँखों के अगर भाग होता है और आंखों के अंदरूनी दबाव को स्थिर रखता है वहां से प्रकाश पुतली को पार करता है पुतली हमारे परितारिका अर्थात आंख गोलक के मध्य में स्थित छिद्र है जो हमारे आंखों का रंग निश्चित करता है विबिन व्यक्तियों के परितारिका अर्थात आंख कोलग का रंग अलग अलग होता है परितारिका के मध्य में एक छिद्र होता है जिसका व्यास बदलता रहता है अर्थात वो छोटा बड़ा होता रहता है उसी छिद्र को पुतली कहते हैं आँखों के भीतर आने वाली प्रकाश की तीवरता को पुतली नियंतरित करती है अगर हमारे आँखों पर तीवरत प्रकाश पढ़ रहा हो तब पुतली के सनायों सिकुड जाते हैं और अगर प्रकाश की मातरा कम होती है तो पुतली के सनायों में प्रसरण होता है नेत्र के पुतली के ठीक पीछे पारदर्शक द्विवत्तलिय केलासिय हिस्सा होता है वही आँखों की लेंस होती है आँखों की ये लेंस कैमरा की लेंस के समान काम करते हुए प्रकाश को केंद्रित करती है प्रतिबिम्ब योग रूप से बने इसलिए लेंस के नाभी अंतर में थोड़ा सा समायोजन अर्थात बदलाव किया जाता है आँखों के अंदर लेंस नेतर पटल पर किसी भी वस्तू का वास्तविक और उल्टा चित्र बनाती है प्रकाश अब आँखों में मध्य में प्रवेश करता है इसके बाद प्रकाश आर्दता से युक्त एक पारदर्शी जेली जो कांचाप जैसी होती है उसमें प्रवेश करता है इस प्रकाश को वास्तों में नेत्र पटल तक जाना होता है जो हमारी आँखों के पश्च भाग में होता है यह सिनेमा के परदे के समान यह कैमेरा के फिल्म के समान काम करता है यह पटल प्रकाश के सब्वेदंशिल कोशिकाओं से बनता है इसी वज़ा से हम प्रकाश की चान पाते हैं और हमें गहराई का भी अनुभव होता है केंद्रित किया गया प्रकाश फोटो रिसेप्टर कोशिकाओं पर पढ़ता है ये कोशिकाओं प्रकाश पढ़ने के कारण उत्तेजित हो जाती है और विद्युत संकेतों को प्रसारित करती है ऑप्टिक नर्व के मूल रूप में देख पाते हैं इस प्रकार हमारी आँख काम करती है हमें नेत्रों से कैसे दिखता है ये सीखेंगे प्रकाश अपने स्त्रोच से निकल कर किसी वस्तू पर टकरा कर हमारी नेत्रों में जाता है नेत्रों की दृष्टी पटल पर इसकी प्रतिमा तयार होत अगर वस्तु बहुत दूर या बहुत पास हो, तो उसका प्रकाश दृष्टी पटल पर फैल कर गिरेगा और हमें धुंदली तथा अस्पष्ट प्रतिमा दिखेगी नेत्रों की नसों के कारण हम नेत्रभिंग को छोटा कर सकते हैं जिसके कारण हम वस्तु के अंतर के अनुसार प्रतिमा पर ध्यान केंदरित कर सकते हैं। अगर नेतरभिंग को क्षती पहुंचे अथवा उम्र के अनुसार वे कमजोर पड़ जाएं तो हमें बाहर से मदद लेनी पड़ेगी। जैसे चशमा लगाकर जिसकारण वस्तु की प्रतिमा द्रिश्टि पटल पर केंदरित या संसादित हो जाएगी। दो घनक्षेत्र ऐसे रखे जिनकी चौकोनी स्थान एक दूसरे के सामने आएंगी। प्रकाश त्रोतों से निकली हुई प्रकाश किरन अपवर्तन होकर जब दूसरी ओर से बाहर निकलेंगे तब वे एक दूसरे को भेद कर जाएंगी। अगर हम यही रचना और कुछ काज के चौकोनी तक्ते लगाकर करें तो घनक्षेत्र पर गिरे हुए आपाती किरन भी अभिसारित होते हैं। अत्वा एक ही बिंदू में मिलते हैं। हमने अगर इन सारे घनक्षेत्रों को रचना की एक ही ओर किया तो हमें उत्तल लेंस मिलती है लेंस के बाहर के गोलिय प्रिष्ठभाग कालपनिक वृत्त के हिस्से माने जाएंगे इस कालपनिक गोल वृत्त का केंद्र यानि उस लेंस का वकरता केंद्र इस वृत्त की तरिज्जा को वकरता तरिज्जा या वकरता अर्धतियास माना जाता है लेंस की एक ओर से आने वाली प्रकाशी किरने अपवर्तित होकर दूसरी ओर एक ही बिंदु में केंदरित होती है इस बिंदु को लेंस का केंदर बिंदु कहते हैं लेंस के प्रकाशित केंदर से केंदर बिंदु तक के अंतर को ना भी दूरी कहा जाता है उत्तल लेंस से बनी हुई प्रतिमा वस्तु की सच्ची वास्तविक प्रतिमा होती है उत्तल लेंस सूर्य प्रकाश कागस पर किसी एक ही बिंदु पर एकतरित कर सकते हैं सूर्य प्रकाश की सारी शक्ती इस एक ही बिंदु में केंदरित होती है इसलिए कागज गरम होकर जलता है आँखों की लेंस उत्तल होती है हमें सूर्य की ओर सीधे नहीं देखना चाहिए इससे हमारे नेतर पटल को ख्षती पहुंच सकती है उत्तल लेंस में आपतित किरण दूसरी ओर केंदरित होने के कारण उसे अभिसारी लेंस कहते हैं अन्य प्रकार के लेंस देखेंगे आउतल लेंस दो घनक्षेत्रों के शिरोबिंदू जुडेंगे इस प्रकार से रखे और उसके साथ कुछ काच के चौकोनी तख्ते उनके पास रखे प्रकाश त्रोतों से निकलने वाले किरण प्रमुख अक्ष को समानतर हो तो वे केंद्र से दूर दूसरी ओर अपवर्तित होंगे अर्थात प्रकाश किरण एक दूसरे से दूर जाते हैं अपसारित होते हैं ऐसे रचना से इकठा होने वाला काच का टुकडा माने आउतल लेंस इस लेंस का गोलिय भाग अंदर की ओर होता है अगर दूसरी ओर अपसारित किरण पीछे की ओर बढ़ाए तो वे वस्तू की ओर ही मुख्य अक्ष पर एक बिंदू में इकठा होए जैसे लगते हैं उस बिंदू को आउतल लेंस का केंद्र बिंदू कहते हैं आउतल लेंस से बनी हुई प्रतिमा आभासी होती है सारांच हमने विभिन प्रकार के लेंसों के बारे में पढ़ा विभिन लेंसों से प्रकाश किरण जाने पर प्रकाश किरणों में होने वाला वर्तन परिवर्तन हमने देखा झाल झाल